हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक नई शानदार वीडियो में। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Delhi subordinate service selection board commission की पोस्टों के बारे में। यहाँ पर आपको पोस्टों पे कैसे फॉर्म को फिल करना है आपको बताने वाला हूँ। Senior personal assistant and personal personal post, junior judicial post, lower division post, typist post, stenographer और सिलेक्शन ऑफिसर, इन सभी पोस्टों के बारे में कैसे आपको फॉर्म फिल करना है आपको बताने वाला हूँ। तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, शुरू से लेकर आपको प्रिंट तक फॉर्म फिल लाइव एक लाइव फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, DSSSB की ऑनलाइन वेबसाइट पर आ जाना है। यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलेंगे आपको, click for new registration, click to sign in, forget password. अगर आप पहले से कोई फॉर्म फिल किए हुए हैं इस वेबसाइट पर तो आपको उसी पासवर्ड और रजिस्ट्रेशन नंबर से सिर्फ लॉगिन करना होगा क्लिक टू साइन इन पर। अगर आप नहीं किए हैं कोई फॉर्म फिल पहले इस वेबसाइट पर तो आपको क्लिक फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना होगा। तो चलिए हम न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं, click for new registration option पर क्लिक करके। जैसे ही क्लिक करेंगे आपकी वेबसाइट खुलेगी। यहाँ पर आपकी जानकारी मांगेगा, नेम ऑफ एप्लीकेशन, री इंटर मांगेगा, दोबारा दोबारा नाम डालना है। फिर DOB मांगेगा, DOB as per certificate class. फिर यहाँ पर दसवीं क्लास का रोल नंबर मांग रहा है। फिर यहाँ पर दोबारा दसवीं क्लास का रोल नंबर डालना होगा। फिर यहाँ पर सिलेक्ट ऑफ पासिंग ईयर डालनी होगी, आपने दसवीं क्लास कौन सी ईयर में पास की। फिर यहाँ पर दोबारा दसवीं क्लास का ईयर मांग रहा है। फिर जेंडर चूज करेंगे यहाँ पर। फिर यहाँ पर सिलेक्ट जेंडर दोबारा करेंगे, नेशनलिटी बताएंगे इंडियन, फादर्स ऑफ नेम बताएंगे, फादर्स ऑफ नेम दोबारा इंटर करेंगे। फिर मदर्स नेम डालेंगे, फिर री इंटर डालना है मदर्स नेम। फिर स्पोर्ट्स नेम नहीं है तो डाल दीजिएगा, नहीं है तो कोई बात नहीं। फिर re enter spouse name, mobile number डालना है, फिर मोबाइल नंबर डालना है दोबारा, फिर ईमेल आईडी डालनी है, फिर री इंटर ईमेल डालनी है। यहाँ पर ईमेल डालने के बाद यहाँ पर मांग रहा है फिर O T P, enter mobile O T P, यहाँ पर मांग रहा है इंटर ईमेल OTP। यहाँ पर आपने जो भी ईमेल और OTP, आपने मोबाइल नंबर जो भी डाला है उस पर ये OTP जाएगी। मोबाइल वाला OTP mobile वाले बॉक्स में डाल देंगे, ईमेल वाला OTP email वाले बॉक्स में डाल देंगे। फिर यहाँ पर आपको गेट OTP पर क्लिक करना है। गेट OTP पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पर मांग रहा है do you want to give Aadhaar as ID proof, क्या आपके पास आधार कार्ड है? अगर है तो यस करेंगे, नहीं है तो फिर नो कर देंगे। अगर है तो ज़रूर लगाइएगा, अगर नहीं है, नहीं है तो फिर आपको और कोई आईडी सिलेक्ट करनी पड़ेगी, और है तो आप आधार कार्ड ही लगाइएगा, आधार कार्ड ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो इस यस पे क्लिक करेंगे, आपके आधार पर आपके पास आधार कार्ड ज़रूर होगा।
फिर यहाँ पर आधार नाम डाल, आधार नंबर डालेंगे, दोबारा आधार नंबर डालेंगे, फिर इंटर नेम ऑफ आधार डालेंगे, फिर री इंटर आधार डालेंगे, आधार नेम। फिर यहाँ पर मांग रहा है पासवर्ड, आपको पासवर्ड बनाना है। यहाँ पर देख लेंगे आपको कैसे पासवर्ड बनाने को बोल रहा है। ऐसे आपको कुछ पासवर्ड बनाना है, ये दिखा दे रहा हूँ मैं जूम करके। ये आपको इस टाइप में बनाना है आपको पासवर्ड, मतलब सिंबल भी होना चाहिए, नंबर भी होना चाहिए, ऐसे करके आपको पासवर्ड क्रिएट करना है। ये सब कुछ डालने के बाद यहाँ पर री इंटर दोबारा पासवर्ड डालेंगे, फिर यहाँ पर इसको क्लिक करेंगे। इसको क्लिक करने के बाद फिर इस चेक बॉक्स को क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पर आपको सबमिट कर देना है। जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे, प्रोसीड करते ही फ्रेंड्स आपको इस होम पेज पे ले आएगा। फिर आपको जैसे आपने रजिस्ट्रेशन किया वैसे आपको क्लिक टू साइन इन पर क्लिक करना है लॉगिन करने के लिए। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर मांगा मांगेगा रजिस्ट्रेशन यूजर साइन इन, मतलब आपने जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर दिया वो रजिस्ट्रेशन नंबर, आपको पासवर्ड डालना है। यहाँ पर जो भी आपने पासवर्ड बनाया है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है, रोल नंबर डालना है टेंथ क्लास का। यहाँ पर सिलेक्ट ईयर करनी है, जो भी आपने ईयर सेलेक्ट जिस ईयर में पास किया है हाई स्कूल। यहाँ पर पासवर्ड वो वही डालना होगा जो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त बनाया था। आपने जो रजिस्ट्रेशन किया था तो आपने पासवर्ड बनाया होगा, तो वही पासवर्ड यहाँ पर डालना है। फिर कैप्चा कोड को डालना है और साइन इन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तैसे ही आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। इस डैशबोर्ड में आपकी पूरी जानकारी दी हुई है, आपका नेम, आपका father's name, mobile number, Gmail ID, सब कुछ दिया हुआ है यहाँ पर। अगर आपको लगता है आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त कोई भी गलती की है तो आप यहाँ पर अभी मॉडिफाई भी कर सकते हैं। यहाँ पर हर एक चीज़ के लिए बटन, मॉडिफाई बटन दिया हुआ है, देखिएगा। इस पर आप मॉडिफाई कर सकते हैं कुछ भी, जो भी आप मॉडिफाई करना चाहते हैं। अगर आपका कोई रजिस्ट्रेशन करते वक्त गलती हो गई थी उसमें तो आपका मॉडिफाई हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे बटन मिलेंगे, apply for new application, edit personal details, upload photograph, qualification experience, submit final application status, आपको बहुत सारे बटन यहाँ पर मिल जाते हैं। अब आपको क्या करना है, apply for new application button पर इस पर क्लिक करना है। जैसे ही अप्लाई फॉर न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे तैसे ही आपके पास साथ ये वैकेंसीज खुल के आ जाएंगी। अब यहाँ पर हम किसको अप्लाई करना है, आपको सारी वैकेंसी यहाँ पर दिखाई दे जाएंगी। यहाँ पर जितनी वैकेंसी दी हुई है बारहवीं पास पर दी हुई हैं, ज़्यादातर तेईस हज़ार चौवन वैकेंसी कुल बारहवीं पास के ऊपर दी हुई है वैकेंसी। यहाँ पर यहाँ पर देखेंगे सारी वैकेंसी के लिए एक एक बटन दिया हुआ है अप्लाई now, देखेंगे सारी वैकेंसी के लिए। तो यहाँ पर आपको जिस भी वैकेंसी में अप्लाई करना है उसके बारे में आपको पूरी डिटेल दी हुई है। यहाँ पर ये सब, ये बारहवीं क्लास, बारहवीं के ऊपर वैकेंसी है। यहाँ पर सेक्शन ऑफिसर के ऊपर वैकेंसी है, पोस्ट ग्रेजुएट के लिए वैकेंसी है ये।
फिर यहाँ पर मिल जाएगी आपको पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के ऊपर है, फिर पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के ऊपर है, एग्रीकल्चर के ऊपर है। आपको सभी तरह की पोस्टों के एजुकेशन के ज़रिए आपको वैकेंसी मिल जाएंगी। किस वैकेंसी आपको कौन सी एजुकेशन चाहिए, एजुकेशन के ऊपर वैकेंसी दी हुई है। यहाँ पर हम बारहवीं पास के लिए अप्लाई करते हैं। यहाँ पर आपको मिल जाएगा सात दो तक आपको अप्लाई होंगे फॉर्म इसके, नौ एक से सात दो तक। तो इस पर अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे बारहवीं पास के लिए। बारहवीं पास के लिए जैसे ही अप्लाई करेंगे, ओपन ओपन करेंगे, यहाँ पर आपकी सारी जानकारी खुल के आएगी। अब यहाँ पर क्या करना है, आपको प्रेजेंट एड्रेस डालना है, पिन कोड डालना है। और यहाँ पर दूसरा मांग रहा है परमानेंट एड्रेस मांग रहा है, पिन कोड। अगर आपका एक ही एक ही एड्रेस है तो आपको सिर्फ इस पर क्लिक पे सेम चेक पे क्लिक कर देना, आपको सेम सेम फिल हो जाएगा। अगर आपका अलग एड्रेस, अगर आपका सेम है, अलग एड्रेस है तो आपको इसके इसमें अलग भर देंगे और प्रेजेंट एड्रेस में अलग भरेंगे। चलिए मैं भरता हूँ। तो एड्रेस डालने के बाद अब यहाँ पर मांगेगा आपको सिलेक्ट, यहाँ पर आपको कैटेगरी सिलेक्ट करनी है, आपको एलिजिबिलिटी। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आपको ये सुन के आ जाएगा आप कौन सी कैटेगरी से आते हैं, आपको वो कैटेगरी चूज करनी है। अगर आप ओबीसी से आते हैं तो आप ओबीसी क्लिक करेंगे। जैसे ही ओबीसी क्लिक करेंगे तैसे ही आपको ये खुल के आ जाएगी। अब यहाँ पर मांग रहा है certificate number, category certificate number, issue issue date आपको कब इशू हुआ आपका सर्टिफिकेट, इशूइंग अथॉरिटी किसके द्वारा इशू हुआ है वो आपको डालना है। और यहाँ पर देखेंगे ओबीसी दिल्ली, क्या आप ओबीसी दिल्ली से हैं? अगर आप ओबीसी दिल्ली से हैं तो वो इस पर क्लिक करेंगे। अगर आप ओबीसी आउट दिल्ली हैं, किसी दूसरे राज्य से हैं, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जैसे ही आप सिलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ऐसे आपको ओबीसी खुल के आएगी। जैसे आप अगर ओबीसी हैं तो इस पर क्लिक करेंगे तो अगर आपको ये आता है, यहाँ पर लिख के दे रहा है OBC outside Delhi is not eligible category for reservation. अगर यहाँ पर कैंडिडेट क्या करते हैं, यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर कुछ कैंडिडेट सोचते हैं कि मैं एलिजिबल नहीं हूँ इसके लिए, तो यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ यहाँ पर सभी एलिजिबल हैं। खाली ये बोला है कि आपको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा अगर आप आउटसाइड दिल्ली से हैं। अगर आप दिल्ली से नहीं हैं तो आपको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा और बाकी कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। तो सीधे ओके कर देने हैं। आप जो भी कैटेगरी चूज करेंगे वो यही लिख के देगा, तो आपको सीधे ओके कर देना है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। खाली आपको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा और कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर मांगेगा आपका सर्टिफिकेट नंबर, आप किसी भी कैटेगरी से आते हो मगर आपका सर्टिफिकेट नंबर मांगेगा। फिर यहाँ पर मांगेगा इधर इशूइंग डेट, आपका कब इशू हुआ। फिर यहाँ पर मांगेगा सर्टिफिकेट इशूइंग अथॉरिटी किसके द्वारा इशू हुआ है आपका सर्टिफिकेट, तो वो यहाँ पर डाल देंगे। तो यहाँ पर इशूइंग सर्टिफिकेट इशूइंग स्टेट मांग रहा है, आपका किस स्टेट के द्वारा इशू हुआ है, ये सब कुछ डाल देंगे। यहाँ पर आप सर्टिफिकेट इशूइंग स्टेट इस पर जैसे क्लिक करेंगे और अपना स्टेट चूज करेंगे तो आपको ये लिख के देगा OBC outside Delhi is not eligible category for reservation. आपको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, बाकी कोई दिक्कत नहीं, आपका फॉर्म फिल हो जाएगा। ओके कर देना है यहाँ पर सीधे। अब यहाँ पर मिलेगा contractual employee of same department, departmental candidate three year experience. आप इन सभी किसी कैटेगरी से आते हैं, अगर आते हैं तो क्लिक करेंगे उस पर, नहीं आते तो सीधे छोड़ देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर पूछेगा डिवाइडेड बाय बोर्ड और एनी अदर एजेंसी। इसका मतलब अगर आप किसी बोर्ड से निष्कासित किए गए हैं, किसी बोर्ड से आप निष्कासित किए गए हैं तो यस करेंगे, वरना सीधे नो करेंगे, सब नहीं सीधे नो करेंगे यहाँ पर। और यहाँ पर डिक्लेरेशन पर क्लिक करेंगे। डिक्लेरेशन पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर सीधे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। आपका डैशबोर्ड ओपन होगा। अब यहाँ पर आपकी सारी जानकारी फिल होकर आ जाएगी। यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, फ़ोटो साइज करना है, फ़ोटो करना है अपलोड, ओके कितनी के बी में आपको ये करना है, लेफ्ट थंब करना है अपलोड, सिग्नेचर करना है, राइट थंब अपलोड करना है। यहाँ पर आपको ये दिया हुआ है 480 से 672 पिक्सल में होना चाहिए आपको फ़ोटो। पचास के पचास के बी से लेकर तीन सौ के बी तक आपकी के बी में होना चाहिए फ़ोटो। यहाँ पर देखें इंस्ट्रक्शंस आपको इतना होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, मैक्सिमम तीन सौ तीन सौ के बी के बीच होना चाहिए, तीन सौ के बी तक होना चाहिए फ़ोटो। यहाँ पर आपको फ़ोटो अपलोड करना है, चूज पर क्लिक करेंगे, चूज फाइल पर और अपलोड पर क्लिक करेंगे, आपका अपलोड हो जाएगा। यहाँ पर देखिएगा जैसे ही आपने चूज फाइल पर, पर क्लिक करके और अपलोड बटन पर क्लिक किया तैसे ही आपका फ़ोटो अपलोड हो गया। अब यहाँ पर नीचे आना है आपको, आपको सिग्नेचर अपना अपलोड करना है। ऐसे ही सिग्नेचर आपके विड्थ 140 पिक्सल से लेकर 110 पिक्सल तक होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, मैक्सिमम 40 केबी में होना चाहिए। तो ये ऐसी सिग्नेचर को अपलोड करेंगे, चूज फाइल पर क्लिक करें और अब यहाँ पर सिग्नेचर हमने अपलोड कर दिए हैं। ऐसे ही अपना लेफ्ट थंब अपलोड करना है, चूज फाइल पर क्लिक करना है और अपलोड बटन पर क्लिक करना है। अपलोड पर क्लिक करने के बाद इस ऐसे ही अपना दूसरा राइट थंब अपलोड करना है, चूज फाइल पर क्लिक करना है और अपलोड बटन पर क्लिक करना है, आपका लेफ्ट थंब अपलोड हो जाएगा। ये अपलोड करने के बाद आपको सीधे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे, आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको सारी वैकेंसी चलती हुई मालूम हो जाएंगी। यहाँ पर सारी वैकेंसी बारहवीं के स्तर पर दी हुई हैं, जैसे आपने बारहवीं स्तर फॉर्म आगे बढ़ाते समय अप्लाई किया था। यहाँ पर फ़र्क इतना है, किसी में टाइपिंग स्टेनोग्राफर की मांग रहा है तो किसी में टाइपिंग का सिंपल कंप्यूटर वाली मांग रहा है। यहाँ पर आपको डिपार्टमेंट नेम मिल जाएगा, किस डिपार्टमेंट में आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, पोस्ट नेम मिल जाएगा, मिनिमम एज मिल जाएगी, जेंडर इधर सब कुछ मिल जाएगा। इधर आपको क्लिक करने को ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर मल्टीपल चॉइस करेंगे हम, जिस भी पोस्ट के लिए आप प्रेफरेंस पहले देना चाहते हैं उसको पहले चॉइस करेंगे। चलिए देखते हैं, अपने अकॉर्डिंग चूज कर लेंगे आप किस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। जैसे मैं इस तीसरी वाली प्रेफरेंस को तीन नंबर वाली को पहले देना चाहता हूँ, इसमें मांग रहा है सिंपल टाइपिंग मांग रहा है, इसमें पैंतीस इंग्लिश की मांग रहा है और तीस हिंदी की मांग रहा है, तो इसको हम क्लिक कर लेंगे पहले। यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग चूज कर लेंगे। अब जैसे मैं फर्स्ट वाले के लिए एलिजिबल हूँ तो इसको मैं क्लिक कर लूँगा, चूज कर लूँगा। इसके बाद इसमें देखेंगे आप किसके लिए एलिजिबल हैं। जैसे मैं लास्ट वाले के लिए इसके लिए एलिजिबल हूँ, लास्ट वाले के लिए मैं चूज कर लूँगा। ऐसे चूज करने के बाद और इसमें देख रहे हैं आठ नंबर वाली में जैसे इसमें इसमें शॉर्ट हैंड स्टेनोग्राफर वाली टाइपिंग मांग रहा है। अगर आपको स्टेनोग्राफर टाइपिंग आती है तो इस पर क्लिक करेंगे, अगर नहीं आती है तो नहीं करेंगे, ऐसे ही छोड़ देंगे। स्टेनोग्राफर टाइपिंग कोई आप इतनी जल्दी नहीं सीख जाएंगे, इसलिए इसे छोड़ देंगे। आप अगर सीखे हुए हैं तो क्लिक करेंगे, और वरना आपको सिंपल वाली टाइपिंग ग्राफिक वाली ही करनी पड़ेगी चूज। जैसे मैं अब छः नंबर वाली के लिए एलिजिबल हूँ तो इस पर मैं छः नंबर वाली के लिए क्लिक कर लूँगा। ऐसे अपने अकॉर्डिंग चूज कर लेंगे मल्टीपल, जैसे जितनी भी आपको चूज करनी है जिसके लिए आप एलिजिबल हैं। चूज करने के बाद आपको सीधे सेव एंड नेक्स्ट पे इस पर क्लिक करना है। जैसे फ्रेंड्स उस पर क्लिक करते हैं तैसे आप आगे बढ़ जाएंगे। अब यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे क्वालिफिकेशन देने के लिए। आप जिसमें भी पहले देना चाहते हैं क्वालिफिकेशन उसको आप पहले देंगे। सबके लिए अलग-अलग एलिजिबिलिटी भरी जाएगी। तो चलिए मैं पहले जिसे देना चाहता हूँ उसे चूज कर लूँगा। जैसे मैं इसे देना चाहता हूँ पहले तो इसे ही मैंने चूज किया। इसे चूज करने के बाद इसे बटन पर क्लिक करेंगे सिलेक्ट के नीचे जो है, तो आपके सामने ये जानकारी खुल के आ जाएगी क्वालिफिकेशन की। तो यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन भरनी होगी ट्वेल्थ की। यहाँ पर जैसे ही आप क्वालिफिकेशन के पहले बॉक्स में इसमें आप क्लिक करेंगे तो आपको ये देख के आ जाएगी सिलेक्ट एनी पे, तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको ट्वेल्थ मांगने को चूज कर रहा है।
अब दूसरे दूसरे बॉक्स में डिसिप्लिन में सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर पूछ रहा है twelfth pass from a recognise board institute, यहाँ पर यस कर देना है। यस करने के बाद टिक करने के बाद परसेंटेज वाले ऑप्शन में डालेंगे। इसमें अपनी परसेंट, आपकी परसेंट कितनी है ट्वेल्थ में। परसेंटेज डालने के बाद स्टेट चूज करेंगे, आप किस स्टेट से पास किए हैं, आप किस स्टेट से आते हैं वो चूज करेंगे। यहाँ पर मैं स्टेट चूज कर लिया मैंने। अब बोर्ड यूनिवर्सिटी, बोर्ड यूनिवर्सिटी में चूज करेंगे आपने किस बोर्ड से पास किया है तो उसे चूज कर लेंगे। अगर आपका बोर्ड का नाम शो नहीं कर रहा है तो अदर पे चूज करेंगे और उसको सेव करेंगे। अदर पे चूज करने के बाद आप अपना बोर्ड का नाम डाल देंगे, जो भी आपका बोर्ड आया है, जिससे भी अपने बार आपने बारहवीं पास किया है, जो भी बोर्ड है अपना बोर्ड डालने के बाद यहाँ पर चूज करेंगे पासिंग मंथ ईयर, आपने किस ईयर में पास किया, कौन से मंथ में पास किया, वो मार्कशीट में दिया हुआ होगा उसमें देख लेंगे। ये चूज करने के बाद अब यहाँ पर डिक्लेयर करने को बोलेगा बॉक्स से कि आपको टाइपिंग आती है यहाँ पर, तो इससे बॉक्स को क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर सेव करेंगे, do you want to finally save, इस पर सेव कर देंगे ऑप्शन पे, ओके कर देना है आपको, फिर ओके करेंगे। तो अब यहाँ पर देखेंगे आप इस वाले पद के लिए एलिजिबल हैं सर्विस डिपार्टमेंट में, और इसको फिर क्लिक करेंगे। इसमें जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर देखें, अब यहाँ पर मंथ ईयर चूज करने के बाद इंसर्ट पर क्लिक करेंगे। अब ऐड बटन पर क्लिक करेंगे। अब चेक बॉक्स बॉक्स पर क्लिक करेंगे। अब चेक बॉक्स बटन पर क्लिक करेंगे। अब चेक बॉक्स बटन पर क्लिक करेंगे। अब आपको सेव सेव बटन पर क्लिक कर देना है। You want to finally save, इस पर क्लिक कर देंगे, ओके कर देंगे। आपको फिर ओके करना है। देखिए आपकी जानकारी सेव हो गई है। ऐसी दूसरे डिपार्टमेंट के लिए हम चूज करेंगे, यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे बटन पर, और दूसरे के लिए हम चूज कर लेंगे जिसके लिए हमें भरना है। इसके लिए मुझे भरना है जैसे दिल्ली अर्बन शेल्टर के लिए, इस पर ओके करेंगे। अब आपको टाइपिंग वाले चेक बॉक्स में क्लिक करना है। अब ऐसे हम पहले की तरह क्वालिफिकेशन में क्वालिफिकेशन चूज कर लेंगे ट्वेल्थ, और डिसिप्लिन में ट्वेल्थ। ऐसे हम स्टेट बोर्ड चूज कर लेंगे। आपका जो भी बोर्ड है, अगर बोर्ड नहीं आता है तो सीधे अदर पे क्लिक करेंगे और आपका बोर्ड का नेम जो भी है वो बोर्ड का नेम नीचे डाल देंगे, जिस भी बोर्ड से आपने बारहवीं पास किया है। फिर वही पासिंग ईयर डालना है, मंथ डालना है, फिर इंसर्ट पर क्लिक करेंगे, ओके कर देना है। फिर आपको टाइपिंग वाले चेक बॉक्स में क्लिक करना है। अब हमें सेव बटन पर क्लिक करना होगा। चलिए सेव बटन पर क्लिक करेंगे, ओके करना है, इंसर्ट करना है, ओके करना है।
सेव करना है, ओके करना है। अब यहाँ पर देखिए जानकारी सेव हो गई है, इंसर्ट हो गई है। अब हम तीसरा लेंगे, जो हमने इसमें में हम तीसरा चूज करेंगे, हमें जो भी करना है ऐसे हम इसको करेंगे कॉरपोरेशन वाले को। अब हम पाँचवें डिपार्टमेंट के लिए फिल कर रहे हैं फॉर्म। पाँचवें डिपार्टमेंट के लिए, पाँचवें पोस्ट के लिए हम फिल कर रहे हैं। जिन जिन में आप एजुकेशन भर चुके हैं, जिन जिन पोस्ट में, उसे चेक कर लेंगे। जिसके बराबर में डिपार्ट सेलेक्ट डिपार्टमेंट पोस्ट के बराबर में जो बॉक्स है दूसरा, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको दिख जाएगी हमने किस किस में डिपार्टमेंट में फिल की हुई है अपनी डिटेल्स। देखिए यहाँ पर मैं चार को फिल कर चुका हूँ। ऐसे हम पाँचवीं वाली को फिल करेंगे। चेक बॉक्स पे यहाँ पर क्लिक करेंगे, सेलेक्ट के नीचे चेक बॉक्स दिया हुआ है, इस पर यहाँ पर देखेंगे। अब यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन में वही ट्वेल्थ भर देना है, इस पर क्लिक करेंगे। फिर डिसिप्लिन ट्वेल्थ, फिर आपको परसेंटेज डाल देनी है, स्टेट डाल देना है। ऐसे ही आपको पासिंग बोर्ड नेम डाल देना है पहले की तरह, फिर मंथ डाल देना है, फिर ईयर डाल देना है। अब इंसर्ट करना है आपको। यहाँ पर देखिए इंसर्ट हो गया आपकी जानकारी। अब चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे और do you want to finally save button पर क्लिक करेंगे, ओके कर देंगे, ओके कर देना है। अब यहाँ पर बोला है आप इस डिपार्टमेंट के लिए सेव्ड हो गए हैं, इस पर ओके पे क्लिक कर देंगे। देखिए यहाँ पर आपकी जानकारी सेव हो गई है। यहाँ पर अब चेक कर लेंगे हम department for education qualification already filed वाले ऑप्शन में देखते हैं। देखिए पहले चार थी, अब पाँच हो गई हैं। मैंने पाँच डिपार्टमेंट में अपना फॉर्म फिल किया है। ऐसे आप जितने भी जितने में भी अपनी एजुकेशन चूज करेंगे उतने पोस्टों में आप एलिजिबल होंगे। यहाँ पर आप इतने पोस्टों में मैंने फिल किया है तो मैं इतनी पोस्टों के लिए एलिजिबल हूँ। और ऐसे ही आप और करना चाहते हैं, आप जिस भी डिपार्टमेंट में डालना चाहते हैं उसमें आप देख लेंगे, उसमें डाल देंगे। ऐसा जैसे अब हम चूज करेंगे, ऐसे अब मुझे इसमें डालना है मैथ्स में, मैथ्स जूनियर असिस्टेंट में, इसमें हम डालेंगे। तो ऐसी बारीकी बारीकी से हम डालेंगे। ऐसे हम जितनी पोस्टों में डालना चाहते हैं उसमें अपना चूज कर लेंगे और ऐसे सभी सारी जानकारी फिल कर देंगे। ऐसे चेक टाइपिंग वाले बॉक्स चेक बॉक्स में क्लिक करेंगे। अब ऐसे ही हम सारी जानकारी भर लेंगे जैसे हमने पहले भरी थी और सभी पोस्टों के लिए। ऐसे पहले वाले की तरह हम इंसर्ट पर क्लिक इंसर्ट पर क्लिक करेंगे, चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे टाइपिंग वाले में, do you want to finally save button पर क्लिक करेंगे। अब ओके करेंगे। अब आपको ओके कर देना है।
यहाँ पर देखिए हमारी सारी जानकारी सेव हो गई है। अब ऊपर आपको दिखा देते हैं, पहले पाँच थी, अब देखेंगे क्या हो गई हैं हमारी पोस्टें। इस ऑप्शन में क्लिक करेंगे डिपार्टमेंट एजुकेशन वाले में, यहाँ देखेंगे मेडास बढ़ गई है हमारी, छः हो गई हैं, अब पहले पाँच थी। ऐसे ही आपको कर लेना है सभी जो भी चूज की हैं आपने। अब फ्रेंड्स हम देखेंगे आगे कि फ़ीस एक पोस्ट के हिसाब से कटती है, एक डिपार्टमेंट के हिसाब से, या फिर जितने डिपार्टमेंट में हमने फॉर्म को फिल किया है उनमें उन सभी के हिसाब से कटती है। तो चलिए हम आगे देखेंगे कितने फॉर्म की फ़ीस कटेगी, एक डिपार्टमेंट के हिसाब से कटती है या फिर सभी डिपार्टमेंट की अलग-अलग फ़ीस जाएगी। तो चलिए हम देखेंगे आगे भी। अब आपको नेक्स्ट करना है। देखिए जैसे नेक्स्ट करेंगे तैसे ही आपका फॉर्म खुल जाएगा, आगे बढ़ जाएगा। पूरी जानकारी पढ़ लेंगे आपने कौन-कौन से डिपार्टमेंट में सेव किया है अपना डाटा। यहाँ आपका पूरी डिटेल खुल जाएगी। यहाँ देख लेंगे आपने जो भी पोस्ट चूज की है डिपार्टमेंट सारा कुछ यहाँ सब देख लेंगे। अब यहाँ देख लेंगे अगर आपको कोई एडिट पर्सनल डिटेल से एडिट करनी है या फ़ोटो सिग्नेचर एडिट करने हैं, एडिट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस आपको एडिट करना है तो वो कर सकते हैं। अगर नहीं करना है, सही है आपका सब कुछ, तो सीधे इस पर क्लिक करेंगे चेक बॉक्स पर, नीचे आएंगे चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे, सीधे pay online and submit final application पर क्लिक करना है। चलिए इस पर क्लिक करेंगे। अब आपको फॉर्म फ़ी पे करने के लिए आ जाएगा। आप किससे फ़ी करना चाहते हैं, यहाँ पर पे लिखा हुआ है, pay online payment, reverify payment status if already paid, अगर कर चुके हैं तो इस पर क्लिक करके चेक करेंगे, अगर नहीं किया है तो सीधे पे ऑनलाइन पर क्लिक करेंगे। पे ऑनलाइन पर क्लिक करेंगे, यहाँ देख लेंगे आपका सारा जानकारी पेमेंट स्टेटस आपका आ जाएगा चेक होके, अमाउंट आपका कितना जा रहा है, इतना जाना है आपका, मेरा, मेरा सौ जाना है तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा, एक्सेप्ट पे इस पर क्लिक कर देना है चेक बॉक्स पे, फिर पे नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही पे नाउ पे क्लिक करेंगे ये आपको पेमेंट गेट पे, पे लेकर आ जाएगा। पेमेंट गेट पे पर लेकर के आने बाद यहाँ देख लेंगे पेमेंट फ़ीस सौ रुपये जा रही है फॉर्म की, ओबीसी वालों की। और यहाँ देख लें आप पेमेंट किससे करना चाहते हैं, कार्ड नंबर है या कोई और है, या यूपीआई से करना चाहते हैं, किसी पेटीएम से, आप जिससे भी करना चाहते हैं उससे पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए मैं फाइनली यूपीआई से करता हूँ, आपको पेमेंट करके दिखाता हूँ। अगर आपको क्यूआर कोड से करना है, यूपीआई क्यूआर कोड से, तो इस पर क्लिक करेंगे। अगर इंटर यूपीआई आईडी से करना है तो इस पर क्लिक करेंगे इंटर यूपीआई आईडी पे, और अपनी इंटर यूपीआई आईडी डालेंगे और अपना पेमेंट करेंगे। ठीक है, चलिए मैं पेमेंट करता हूँ।
तो यहाँ देखिए मेरा पेमेंट फाइनल हो गया है फ्रेंड्स, पेमेंट सक्सेसफुली लिख के आ गया है। अब ये करने के बाद अगर आप एप्लीकेशन प्रिंट अपना रखना चाहते हैं तो इस पर प्रिंट एप्लीकेशन पर क्लिक करें, अपना प्रिंट निकाल लेंगे। ये देखिएगा, इस प्रिंट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे, अपना प्रिंट एप्लीकेशन निकाल के धर लेंगे वर्तमान समय के लिए। तो I hope friends आपको पूरी जानकारी समझ आ गई होगी। तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं।